हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम लोग Determinant चैप्टर में जो टॉपिक कवर करना है स्टूडेंट, वो टॉपिक है आप लोग का adjoint of a matrix. क्या है topic students? Adjoint of a matrix. तो इससे पिछले, अ, वीडियो में हम लोग, अ, minors and cofactor, area of triangle, properties of determinant, ठीक है, वैल्यू ऑफ Determinant, ये सारे लेक्चर आप लोग को हम कंप्लीट किए थे, ठीक है। तो आज हम लोग adjoint of matrix के कंसेप्ट को समझेंगे स्टूडेंट, और इससे रिलेटेड प्रॉब्लम्स को हम लोग सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो ये टॉपिक से आप लोग का, ठीक है, ये टॉपिक से आप लोग का एक्सरसाइज एनसीईआरटी का एक्सरसाइज 4.5 कंप्लीट हो जाएगा। इस टॉपिक से एक्सरसाइज 4.5 आप लोग का जो प्रॉब्लम्स है वो सॉल्व हो जाएगी, ठीक है स्टूडेंट। तो ऐसे तो आप लोग हम टॉपिक बाय टॉपिक चीज़ें बता रहे हैं आप लोग को। उसके बाद एक और टॉपिक आप लोग का Determinant में रह गया, वो है एप्लीकेशन, ठीक है। तो उसको आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में हम आप लोग को दे देंगे, अपलोड कर देंगे। तो उसके बाद एक जो वीडियो हम आप लोग का बनाएँगे, वो जितना भी हम टॉपिक पढ़ाए हैं वो टॉपिक का एक मिसलेनियस प्रॉब्लम्स का एक वीडियो आप लोग का बनेगा, जिसमें Determinants की सारा टॉपिक्स क्या हो जाएगा स्टूडेंट, एक वीडियो में ही कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। तो चलिए आइए स्टूडेंट्स, अब हम लोग, अ, adjoint of matrix की कंसेप्ट को समझते हैं कि adjoint of matrix है क्या। तो adjoint of matrix you know is the transpose matrix of cofactor elements, ठीक है। क्या होता है student, adjoint of matrix is the transpose matrix of cofactor elements, ठीक है स्टूडेंट्स। तो आइए इसको हम, अ, चीज़ों को समझते हैं, इसी कंसेप्ट को समझते हैं। जैसे कि हमने यहाँ पर एक मैट्रिक्स ए लेट करा, वो मैट्रिक्स क्या है स्टूडेंट, ए आई जे, ठीक है। एक मैट्रिक्स को हम लोग इसी, इससे रिप्रेजेंट करते हैं स्टूडेंट, ए आई जे के रूप में रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। उसके बाद इसका adjoint, यानी कि यहाँ जो ए डी जे ए लिखा हुआ है स्टूडेंट, इसका मतलब होता है स्टूडेंट्स, ठीक है, इसका मतलब होता है स्टूडेंट्स adjoint, adjoint of A, ठीक है। ए डी जे का मतलब होता है adjoint of ए। तो ये adjoint हम इस मैट्रिक्स का लिख रहे हैं। तो adjoint of A is the transpose matrix किसका, Capital A I J. Capital A I J का मतलब क्या होता है स्टूडेंट? कैपिटल ए आई जे का मतलब होता है cofactor of element A I J, यानी कि ये जो कैपिटल ए आई जे है, स्मॉल ए आई जे मतलब इस एलिमेंट का ये कॉफैक्टर है। जो हम पिछले वीडियो में आप लोग को माइनर्स एंड कॉफैक्टर्स की जो कंसेप्ट आप लोग को जो हम बताए थे, ठीक है, कैसे हम किसी मैट्रिक्स का कॉफैक्टर फाइंड आउट करते हैं, ठीक है, वो आप लोग को हम बता चुके हैं। तो कैपिटल ए आई जे इस एलिमेंट का कॉफैक्टर है, ठीक है स्टूडेंट। कॉफैक्टर एलिमेंट का जो मैट्रिक्स है उसके ऊपर टी लगा हुआ है, तो ये टी का मतलब, ठीक है, ये जो टी है स्टूडेंट, ये टी का मतलब होता है ट्रांसपोज, ठीक है, ये टी का मतलब है ट्रांसपोज। आप टी से भी नोट कर सकते हैं या आप डैश से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। किताब में ट्रांसपोज मैट्रिक्स को टी से भी, अ, रिप्रेजेंट कर सकते हो, डैश से भी रिप्रेजेंट कर सकते हो। तो transpose, transpose of A I J, ठीक है, तो जब हम किसी मैट्रिक्स का ट्रांसपोज निकालते हैं तो उसका जो रॉ एलिमेंट है वो चेंज किसमें हो जाता है स्टूडेंट? कॉलम में। और कॉलम चेंज किसमें हो जाता है? रॉ में। यानी कि जब हम ट्रांसपोज टी जब हटाएँगे तो एक न्यू मैट्रिक्स ऑब्टेंड होगा, और जो न्यू मैट्रिक्स आपका जो ऑब्टेंड होगा स्टूडेंट, कैसे ऑब्टेंड होगा? तो रॉ एलिमेंट को चेंज कर देंगे कॉलम में, कॉलम को चेंज कर देंगे रॉ में, यानी ए जे आई, ठीक है। ट्रांसपोज ऑफ दिस मैट्रिक्स को हम ए जे आई लिख सकते हैं, ठीक है student. Transpose of this matrix, यानी इस मैट्रिक्स का जो ट्रांसपोज है उसको हम ए जे आई के रूप में लिख सकते हैं, ठीक है स्टूडेंट। तो ये आपका कंसेप्ट है किसी मैट्रिक्स का adjoint फाइंड आउट करने का, ठीक है। अब आइए इस मैट्रिक्स को हम एक three by three order matrix पर विचार करते हैं, ठीक है। Let us consider, uh, let us consider a matrix of three by three order, ठीक है। ये जो मैट्रिक्स है इसको हम थ्री बाय थ्री ऑर्डर में अगर हम विचार करें तो उस मैट्रिक्स का हम adjoint कैसे लिखेंगे, ठीक है, समझ में आ रही बात को? अगर ये जो मैट्रिक्स आपका, ये तो कितना ऑर्डर का है, एंथ ऑर्डर का है, ये जो मैट्रिक्स है ये एंथ ऑर्डर का है, ये मैट्रिक्स आपका एंथ ऑर्डर का। इस मैट्रिक्स को हम विचार किसमें कर रहे हैं, कितना रॉ है, एक दो तीन रॉ, एक दो तीन कॉलम, यानी कि three by three, three by three order का है। इस मैट्रिक्स को हम थ्री बाय थ्री ऑर्डर में लिखे हुए हैं। जब थ्री बाय थ्री ऑर्डर का मैट्रिक्स आपको दिया हुआ है स्टूडेंट्स, अब इसका हमको adjoint फाइंड करना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे स्टूडेंट, जितना भी ये एलिमेंट्स है सबका कॉफैक्टर निकालेंगे, और कॉफैक्टर एलिमेंट्स का जो मैट्रिक्स आप कंस्ट्रक्ट करोगे, ए वन वन का cofactor A one one, A one two cofactor A one two, capital A one two, A one three cofactor capital A one three, बात समझ में, ये इसका कॉफैक्टर है, ये इसका कॉफैक्टर है, ये इसका कॉफैक्टर है, ठीक है। ए टू वन का ये कॉफैक्टर है, ये ए टू टू कॉफैक्टर है, ये ए टू थ्री कॉफैक्टर है, ये ए थ्री वन कॉफैक्टर है, ये ए थ्री टू कॉफैक्टर है, ये थ्री थ्री कॉफैक्टर है। तो जब सारे एलिमेंट्स की जब हम कॉफैक्टर निकाल के और एक मैट्रिक्स में जब लिखेंगे तो वो मैट्रिक्स का आपको क्या निकालना स्टूडेंट, ट्रांसपोज। ये टी का मतलब होता है ट्रांसपोज, ठीक है, ट्रांसपोज यानी इस मैट्रिक्स का आप ट्रांसपोज निकाल रहे हो, ठीक है। आप मैट्रिक्स में ट्रांसपोज पढ़े होंगे, ठीक है, तो इस मैट्रिक्स का आपको ट्रांसपोज निकालना है। तो ट्रांसपोज कैसे निकालेंगे, इसका रॉ को कॉलम में इंटरचेंज कर देंगे, सेकेंड रॉ को सेकेंड कॉलम में, थर्ड रॉ को थर्ड कॉलम में। ये आपका adjoint हुआ, यानी adjoint ऑफ ए ये आपका आया। इस मैट्रिक्स का ये adjoint ऑफ ए है, ठीक है, इस मैट्रिक्स का ये क्या है स्टूडेंट, adjoint ऑफ ए है। तो ये है कंसेप्ट एक मैट्रिक्स का adjoint निकालने का। तो इसको स्टूडेंट हम एक एग्जाम्पल से काउंटर करते हैं, यानी कि चीज़ों को हम एग्जाम्पल से समझते हैं कि अगर आपको एक मैट्रिक्स गिवन हो, दिया हुआ हो, तो उसका हम adjoint कैसे फाइंड करेंगे। तो आप लोग को हम two by two order, three by three order, मैं आपको एक एग्जाम्पल से चीज़ों को सॉल्व करके बताते हैं कि एक मैट्रिक्स का adjoint कैसे फाइंड आउट करेंगे, ठीक है स्टूडेंट। तो ये तो आपका कंसेप्ट था, कॉपी में इसको नोट डाउन कर लीजिए, वीडियो को पॉज करके, उसके बाद हम इसका एक एग्जाम्पल से चीज़ों को आप लोग को समझाते हैं, ठीक है स्टूडेंट। स्टूडेंट्स अब आते हैं एक एग्जाम्पल से हम समझते हैं कि एक मैट्रिक्स अगर गिवन हो तो उसका adjoint हम कैसे फाइंड आउट करेंगे। तो यहाँ पर एक क्वेश्चन हम लिए, find adjoint of A for matrix A two three one four. ये आपका टू बाई टू ऑर्डर का गिवन मैट्रिक्स है, ठीक है, टू बाई टू ऑर्डर का ये गिवन मैट्रिक्स है। तो इसका आपको adjoint निकालना है। तो एक चीज हमेशा याद रखिए स्टूडेंट, जिस मैट्रिक्स का adjoint आपको फाइंड करना है, ठीक है स्टूडेंट, सबसे पहले उस मैट्रिक्स का जितने भी एलिमेंट्स है कोफैक्टर निकालना है, और कोफैक्टर मैट्रिक्स पर नहीं निकलता, Determinant पर निकलता है, ठीक है स्टूडेंट। तो आइए मैट्रिक्स जो ए है उसको लिख देना है, जो मैट्रिक्स दिया उसको लिख देना है, लिख दिए। अब उस मैट्रिक्स को Determinant में चेंज कर लिए, इसको हम क्या बोलेंगे स्टूडेंट, इसको हम बोलेंगे Determinant, ठीक है, Determinant ऑफ ए इसको हम कहेंगे, ठीक है। इस मैट्रिक्स का ही Determinant है, रेक्टेंगुलर एरिया चेंज हो जाएगा वर्टिकल लाइंस में, तो ये मैट्रिक्स का Determinant में चेंज हो गया, ठीक है स्टूडेंट्स। अब हम लोग क्या करना है, जितना भी एलिमेंट्स यहाँ पर है उसका कोफैक्टर्स निकालना है, और कोफैक्टर्स कैसे हम फाइंड आउट करते हैं ये तो ऑलरेडी आपको बता चुके हैं। तो आइए स्टूडेंट्स, फर्स्ट एलिमेंट का कोफैक्टर हम क्या लिखेंगे, ए वन वन, इस एलिमेंट का फर्स्ट एलिमेंट का कोफैक्टर ए वन वन। तो जिस एलिमेंट का कोफैक्टर निकालते हैं स्टूडेंट, उस एलिमेंट का row and column, row and column delete कर देते हैं। तो टू का रॉ एंड कॉलम डिलीट कर दें तो एलिमेंट क्या आया, फोर, फोर लिख दीजिए, ठीक है। और उसके आगे आपको साइन भी लगाना है, पॉजिटिव या नेगेटिव, तो वो साइन पोजीशन पर डिपेंड करता है। पोजीशन यहाँ क्या वन और वन, पोजीशन यहाँ वन वन, अब दोनों को जोड़िए वन प्लस वन, पोजीशन क्या आएगा टू, यानी कि कैसा पोजीशन इवन है। जब पोजीशन इवन हो तो पॉजिटिव साइन, पोजीशन अगर ऑड हो तो नेगेटिव साइन। अब आइए सेकेंड एलिमेंट कोफैक्टर, तो सेकेंड एलिमेंट कोफैक्टर क्या हो गया ए वन टू। तो देखिए स्टूडेंट, जिस एलिमेंट का कोफैक्टर निकाल रहे हो वो एलिमेंट क्या थ्री है, थ्री कोफैक्टर को क्या लिखे हुए हैं ए वन टू। तो थ्री का जब कोफैक्टर आप निकाल रहे हो तो इसका row and column, row and column delete करेंगे तो एलिमेंट क्या आया वन आया, तो वन लिख दिए। लेकिन उसके आगे आपको साइन लगाना होगा। तो देखिए पोजीशन क्या है वन और टू को जोड़िए थ्री, कैसा पोजीशन ऑड है, तो साइन क्या लग जाएगा नेगेटिव। तो थ्री का कोफैक्टर क्या निकला माइनस वन। अब आइए इस एलिमेंट को फैक्टर निकालेंगे, तो इस एलिमेंट को फैक्टर क्या लिखेंगे A two one, second row first column का एलिमेंट है ए टू वन। तो आइए इस एलिमेंट का कोफैक्टर, इसका रो एंड कॉलम डिलीट कर देंगे तो क्या आया थ्री। अब ये टू और वन कैसा पोजीशन है ऑड है, तो इसलिए साइन क्या लग जाएगा नेगेटिव। अब आइए इस एलिमेंट का कोफैक्टर ए टू टू, तो इसका रो एंड कॉलम डिलीट कर दीजिए, क्या आ जाएगा टू। तो टू और टू जोड़िए इवन पोजीशन, जब इवन पोजीशन है तो पॉजिटिव साइन, ठीक है। आपको ऑलरेडी पहले ही बता चुके हैं कि टू बाय टू ऑर्डर का फर्स्ट एलिमेंट का कोफैक्टर पॉजिटिव साइन होता है, नेगेटिव नेगेटिव एंड क्या होता है पॉजिटिव। तो ये आपका टू थ्री वन फोर का cofactor A one one, A one two, A two one, A two two निकल चुका है। अब आपको क्या करना है स्टूडेंट, ये जो कोफैक्टर एलिमेंट आया आपका उसका मैट्रिक्स कंस्ट्रक्ट करना है। क्या करना है, मैट्रिक्स कंस्ट्रक्ट करना है, मैट्रिक्स आपको बनाना है। तो आइए ए वन वन के रूप में फोर, ए वन टू के रूप में माइनस वन, ठीक है, माइनस थ्री और क्या है तुम्हारा टू, क्योंकि ये फर्स्ट रो का एलिमेंट है, ये फर्स्ट रो का कोफैक्टर है तो फर्स्ट रो में लिखे, सेकेंड रो का कोफैक्टर है सेकेंड रो में लिखे, तो मैट्रिक्स आपका बन गया, ठीक है, four minus one minus three और टू का ये मैट्रिक्स बन गया। जैसे ही मैट्रिक्स बनेगा उसके ऊपर आपको क्या लगा देना है, टी लगा देना है। टी का मतलब ट्रांसपोज, ठीक है। कोफैक्टर एलिमेंट्स का मैट्रिक्स बनाने के बाद आपको टी लगाना है, टी का मतलब ट्रांसपोज, टी भी लिख सकते हो या डैश भी लिख सकते हो। इसका मतलब ये हुआ स्टूडेंट कि ये ट्रांसपोज मैट्रिक्स हुआ। तो ट्रांसपोज मैट्रिक्स का मतलब होता है रॉ को इंटरचेंज किस पे कर देना है, कॉलम में, यानी interchanging of rows and column. तो फर्स्ट रॉ को फर्स्ट कॉलम में, सेकंड रॉ को सेकंड कॉलम में। तो ट्रांसपोज ऑफ दिस मैट्रिक्स, यानी ट्रा-, जब हम इस मैट्रिक्स का ट्रांसपोज निकाले तो ये आया, तो इसी को हम कहेंगे student adjoint of A, adjoint of A ये आपका आया four minus three minus one two. तो ये जो मैट्रिक्स आपका गिवन था इस मैट्रिक्स का adjoint of ए ये आपका आया।
ठीक है, तो इसी तरह आप लोग three by three order, four by four order निकाल सकते हो adjoint ऑफ ए। ठीक है स्टूडेंट, समझ में आई बात को? तो इससे रिलेटेड आप सवाल को सॉल्व कर सकते हैं, गिवन मैट्रिक्स हो adjoint निकाल सकते हो। तो वीडियो को पॉज करके इसको नोट कर लीजिए, मैं फिर आपको नेक्स्ट टॉपिक बता रहे हैं, मतलब नेक्स्ट क्वेश्चंस बता रहे हैं आपको। तो स्टूडेंट्स अब हम लोग जो है एक थ्री बाय थ्री ऑर्डर्स की मैट्रिक्स का adjoint आप लोग को फाइंड आउट करने सिखाते हैं। ठीक है स्टूडेंट, तो आप लोग कॉपी में नोट कीजिएगा क्वेश्चन नंबर एग्जाम्पल टू। ठीक है, find the adjoint of a matrix A. क्या दिया हुआ student? One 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 two one minus three minus one two three. एक थ्री बाय थ्री ऑर्डर्स की मैट्रिक्स आपको दी हुई है, अब उसका adjoint आपको निकालना है। ठीक है, अभी टू बाय टू ऑर्डर का बताएं, अब थ्री बाय थ्री ऑर्डर का भी आपको चीजें हम बता देते हैं। ठीक है, तो आप लोग को आसानी से सॉल्व कर लीजिएगा। ठीक है, तो आइए सबसे पहले हम लोग क्या अभी क्या सीखे, adjoint निकालने क्या सीखे कि जो मैट्रिक्स आपका जो गिवन है उस मैट्रिक्स को Determinant में लिखना है, मतलब ये रेक्टेंगुलर एरिया वर्टिकल लाइंस में चेंज कर देना। तो ये इस मैट्रिक्स का ये Determinant हो गया। Determinant में कन्वर्ट करने के बाद फिर क्या निकालना है, कॉफैक्टर्स निकालना है, यानी जितने भी एलिमेंट्स हैं यहाँ पर सारे एलिमेंट्स का, मतलब first row R one R two R three, एक टोटल कितना एलिमेंट है यहाँ पर, नाइन एलिमेंट है, यानी one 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 two one minus three minus one two three, nine elements है। अब नाइनों एलिमेंट्स का कॉफैक्टर आपको निकालना है। ठीक है स्टूडेंट, तो आइए cofactors of determinant are given as, तो आर गिवन एज, तो आइए फर्स्ट एलिमेंट कॉफैक्टर हम क्या लिखेंगे, ए वन वन। आपको पहले ही बता चुके हैं कि थ्री बाय थ्री ऑर्डर्स की फर्स्ट रो का कॉफैक्टर हम A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, A three one, A three two, A three three. तो फर्स्ट रो का कॉफैक्टर ए वन वन, तो आइए फर्स्ट रो यानी कि हम वन का कॉफैक्टर निकाल रहे हैं, तो क्या लिखेंगे student, A one one. A one one का मतलब cofactor of one, A one two का मतलब cofactor of one, A one three का मतलब कॉफैक्टर ऑफ वन। ये तीनों एलिमेंट का cofactor A one one, A one two, A one three है। तो आइए स्टूडेंट कैसे हम कॉफैक्टर निकालते हैं। तो जिस एलिमेंट का कॉफैक्टर निकाल रहे हैं, जैसे मान लीजिए ए वन वन है, तो ए वन वन मतलब वन का कॉफैक्टर आप निकाल रहे हो। जब वन का कॉफैक्टर निकाल रहे हो तो इस एलिमेंट का रॉ एंड कॉलम डिलीट कर देंगे। तो जब रॉ एंड कॉलम डिलीट कर देंगे तो एलिमेंट क्या बचा, one minus three two three, लिख दिए यहाँ पर one minus three two three, two by two order का आ गया। अब टू बाई टू ऑर्डर का आ गया तो उसका वैल्यू निकाल लीजिए, प्रोडक्ट ऑफ मेन डायगोनल, ठीक है, वन को थ्री से मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई किए three, minus product of off diagonal, minus three को टू से मल्टीप्लाई किए माइनस सिक्स, तो क्या आया स्टूडेंट, नाइन आया। उसी तरह फिर आइए ए वन टू यानी कि नेक्स्ट एलिमेंट, यानी कि वन का फिर कॉफैक्टर निकाल गए, ए वन टू का मतलब कॉफैक्टर ऑफ वन। अब फिर आइए इसका कॉलम और डिलीट कर दीजिए, तो two minus three minus one three, two minus three minus one three. अब आइए इसके आगे एक साइन लगा हुआ नेगेटिव, तो ये जो साइन है स्टूडेंट, यहाँ पर साइन पॉजिटिव, यहाँ साइन नेगेटिव, यहाँ साइन आपका पॉजिटिव, ये जो साइन हम लगाते हैं स्टूडेंट वो साइन पोजीशन पर डिपेंड करता है। यहाँ पोजीशन क्या है, वन और टू, कैसा पोजीशन है, ऑड पोजीशन। वन वन कैसा पोजीशन है, इवन। वन और वन को जोड़िए क्या है आपका, टू, यानी इवन। वन और टू को जोड़िए वन प्लस टू यानी कि थ्री, यानी क्या हो गया ये ऑड, ऑड पोजीशन हो गया। जब ऑड पोजीशन होता है तो नेगेटिव। ऐसे भी आप लोग को हम बता चुके हैं स्टूडेंट, यानी कि यहाँ पर नीचे फर्स्ट रो में जो कॉफैक्टर होगा पहला एलिमेंट का positive negative positive negative positive negative positive negative positive, ये साइन हमेशा आप याद रखिएगा, ठीक है स्टूडेंट। तो आइए, तो ये आपका आया product of main diagonal minus product of diagonal, solve कीजिएगा माइनस थ्री आया, टू को थ्री से मल्टीप्लाई किए सिक्स, माइनस थ्री को माइनस वन से मल्टीप्लाई किए थ्री, ठीक है। अब आए सॉल्व किए तो माइनस थ्री आया। फिर आए ए वन थ्री, मतलब इसका कॉफैक्टर यानी वन का कॉफैक्टर, फिर इसका कॉलम अगर छोड़ दीजिए two one minus one two, two one minus one two, one और थ्री इवन पोजीशन है, वन और थ्री, वन और थ्री को जोड़िए फोर आया इवन पोजीशन, इसलिए साइन क्या लग जाएगा positive. Product of main diagonal four minus product of off diagonal यानी वन को माइनस वन से मल्टीप्लाई किया माइनस वन, क्या आया स्टूडेंट फाइव आया। उसी तरह फिर सेकेंड रो कॉफैक्टर निकालेंगे, यानी टू का कॉफैक्टर क्या लिखेंगे ए टू वन, वन का cofactor A two two, minus three cofactor A two three. तो जब हम ए टू वन निकालेंगे स्टूडेंट, ए टू वन का मतलब टू का कॉफैक्टर, ए टू वन का मतलब टू का कॉफैक्टर, याद रखिए ए टू वन का मतलब टू का कॉफैक्टर, ए टू टू मतलब वन का कॉफैक्टर, अब minus three A two three का कॉफैक्टर, ठीक है। तो जैसे टू का कॉफैक्टर निकालेंगे तो इसका कॉलम और इसका रॉ और कॉलम डिलीट कर दीजिए, तो one one two three, one one two three, two one odd position है minus, two two even position है प्लस, ठीक है, टू थ्री ऑड पोजीशन है माइनस। सॉल्व किए तो आया माइनस वन, इसको सॉल्व किए तो फोर आया, इसको सॉल्व किए तो माइनस थ्री। उसी तरह थर्ड का cofactor A three one, A three two, A three three, minus four five one आया, ठीक है स्टूडेंट। तो ये आप लोग का जो है, अ, फर्स्ट रो, सेकेंड रो और थर्ड रो निकल गया कॉफैक्टर। अब आइए नाउ अब adjoint ऑफ ए, ठीक है स्टूडेंट, adjoint ऑफ ए, तो adjoint of A is the matrix, किसका मैट्रिक्स, कॉफैक्टर एलिमेंट का। तो जब हम फर्स्ट रो लिखेंगे तो फर्स्ट रो का कॉफैक्टर, तो फर्स्ट रो कॉफैक्टर क्या है A one one, A one two, A one three, क्या आया नाइन माइनस थ्री फाइव है, तो nine minus three five. Second row का cofactor A two one, A two two, A two three, क्या आया minus one four minus three, minus one four minus three. Third row का cofactor minus four five minus one, minus four five minus one. अब इस मैट्रिक्स का ट्रांसपोज निकालना है आपको। जब कॉफैक्टर एलिमेंट का जब मैट्रिक्स आप लिख देंगे तो ट्रांसपोज निकालना है आपको।
ट्रांसपोज का मतलब क्या होता है? ये टी का मतलब ट्रांसपोज, ट्रांसपोज का मतलब क्या होता है? Interchanging of row and column. Row को कॉलम में, सेकेंड रो को सेकेंड कॉलम में, थर्ड रो को थर्ड कॉलम में। This is the adjoint of A. यानी इस मैट्रिक्स का adjoint of ए क्या आया? Nine minus one minus four minus three four five, five minus three minus one. तो ये आपका थ्री बाय थ्री ऑर्डर का adjoint निकल गया। तो I think आप लोग को समझ में आ गया होगा कि जब कोई मैट्रिक्स दिया हुआ रहे और उसका adjoint निकालना है स्टूडेंट, तो उस मैट्रिक्स का पहले क्या करना है स्टूडेंट, कोफैक्टर निकालना है। और कोफैक्टर एलिमेंट्स का जो मैट्रिक्स होगा और फिर उसको जब ट्रांसपोज करेंगे तो जो मैट्रिक्स आपका आएगा वो adjoint कहलाएगा। ठीक है स्टूडेंट, तो वीडियो को पॉज करके इसको आप लोग नोट कर लीजिए। मैं अभी और adjoint से रिलेटेड और भी बहुत सारा सवाल अभी बताने वाले हैं, तो पूरा वीडियो को आप लोग अच्छे से देखिएगा, तसल्ली से देखिएगा। और अगर कोई दिक्कत हो तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा, ठीक है, मैं उसको एक्सप्लेनेशन के साथ नेक्स्ट वीडियो में हम आप लोग को बता देंगे। ठीक है स्टूडेंट, तो चलिए इसको नोट कीजिए आप लोग। स्टूडेंट्स अब जो आ, हम बताने जा रहे हैं आप लोग को adjoint of matrix पे कुछ इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स हैं, उस रिजल्ट्स को आप याद रखे रहेंगे तो आपको खासकर बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए या कॉम्पिटिटिव के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो आपको सवाल बनाने में काफ़ी हेल्प होगा स्टूडेंट। तो ये सारे जो रिजल्ट्स हैं वो आपको पता होना चाहिए। तो आइए स्टूडेंट, मैं कुछ रिजल्ट्स हैं उस रिजल्ट को हम वन बाय वन करके आपको discuss कर रहे हैं। तो जो फर्स्ट रिजल्ट हमने जो लिखा है यहाँ पर, हेडिंग दीजिएगा आप लोग, some important result on adjoint of matrix, very very important. ठीक है, चाहे वो एग्जाम के, बोर्ड एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से हो, चाहे कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रिजल्ट है ये। ठीक है, तो आइए स्टूडेंट, फर्स्ट जो रिजल्ट आपको मैं यहाँ बता रहे हैं, let A be a square matrix of order N. Square matrix समझते हो, जितना रो उतना कॉलम। ठीक है, ऑर्डर एन का मतलब क्या है, एन बाय एन, अगर दो रो होगा तो दो कॉलम होगी। तो एक मैट्रिक्स ए है, कैसा मैट्रिक्स स्टूडेंट, स्क्वायर मैट्रिक्स है, कितना ऑर्डर का है, एन ऑर्डर का है। तो इसका जो रिजल्ट है स्टूडेंट, जो मैट्रिक्स ए है उसके adjoint, जो मैट्रिक्स ए है, याद रखिएगा, जो मैट्रिक्स ए है उस मैट्रिक्स का adjoint का जब हम प्रोडक्ट करते हैं तो रिजल्ट क्या आता है, determinant of A into I. I यहां समझ गए, आइडेंटिटी मैट्रिक्स। जितना ऑर्डर का ए रहेगा उतना ही ऑर्डर का आइडेंटिटी मैट्रिक्स होगी। यहाँ ए एन ऑर्डर का है तो आइडेंटिटी मैट्रिक्स भी एन ही ऑर्डर का होगा। ये रिजल्ट जितना भी आपको हम बता रहे सारी रिजल्ट वेरीफाइड है। आप एक पर्टिकुलर स्क्वायर मैट्रिक्स पर ये रिजल्ट का वेरिफिकेशन भी कर सकते हो। ठीक है स्टूडेंट, तो जितने भी रिजल्ट है वो सारे रिजल्ट वेरीफाइड है। हमें यहाँ पर सीखना है स्टूडेंट कि how to use this result for solving the problems. जब मेरे पास सवाल आएंगे तो उस सवाल में हम इस रिजल्ट को यूज कैसे करेंगे। यानी एक चीज़ आप दिमाग में रखे रहेंगे कि जितने भी रिजल्ट यहाँ हम बता रहे हैं वो सारे रिजल्ट ऑलरेडी वेरीफाइड है। यानी कि अगर हम एक पर्टिकुलर मैट्रिक्स पर इस रिजल्ट को वेरीफाई करेंगे तो आपका वेरीफाइड हो जाएगा। ठीक है स्टूडेंट, तो इसलिए ये रिजल्ट को यहाँ पर आपको याद रखनी है और इस रिजल्ट को आपको क्या करना है स्टूडेंट, यूज करने सीखना है। इंपॉर्टेंट बात यह है कि यूज करने सीखना है। ठीक है स्टूडेंट, तो याद रखिएगा कि जब कोई गिवन मैट्रिक्स हो और उसके adjoint से जब प्रोडक्ट करेंगे तो मेरा रिजल्ट क्या आता है, determinant of A into I. I यहाँ क्या आइडेंटिटी मैट्रिक्स है। ठीक है स्टूडेंट, एन यहाँ क्या बता रहा है, ऑर्डर बता रहा है। या adjoint of A into A, A को प्रोडक्ट कीजिए adjoint के साथ या adjoint को ए के साथ प्रोडक्ट कीजिए, एक ही बात है। ठीक है, एक ही बात है। क्या आएगा student, determinant of A into I. तो ये एक रिजल्ट है। अभी हम इस पर एक सवाल भी आपको बताएंगे, ठीक है, ताकि ये रिजल्ट आपको फील हो जाए। तो मैं इस रिजल्ट पर अभी आपको सवाल भी बताने वाले हैं। ठीक है स्टूडेंट, तो पूरा वीडियो को आप लोग देखिएगा जरूर। मैं अभी आप लोग को इस रिजल्ट पर सवाल भी बताने वाले हैं। नेक्स्ट रिजल्ट क्या है, inverse of a non singular matrix. एक चीज याद रखिए, यहाँ जो मैट्रिक्स है कौन सा मैट्रिक्स है, स्क्वायर, स्क्वायर मैट्रिक्स है। ठीक है, तो inverse of a non singular square matrix A is given as A inverse one upon determinant of A into adjoint of A. ठीक है स्टूडेंट, तो ये एक फार्मूला है जिस फार्मूले के हेल्प से हम एक मैट्रिक्स ए का इनवर्स निकाल सकते हैं। हम लोग मैट्रिक्स में, एक मैट्रिक्स में हम लोग एक टॉपिक कवर किए थे कि एक मैट्रिक्स का इनवर्स हम कैसे फाइंड करते हैं। तो मैट्रिक्स चैप्टर में हम लोग एलिमेंट्री ट्रांसफॉर्मेशन यूज करके हम एक मैट्रिक्स का इनवर्स फाइंड करते हैं, जो कि थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है क्योंकि वहाँ पर ऑपरेशन करके हम लोग को वहाँ पर इनवर्स फाइंड आउट करना होता है। लेकिन यहाँ पर फार्मूला है और फार्मूला हमें काफ़ी इजी बना देता है सवाल को सॉल्व करने में। ठीक है स्टूडेंट, तो एक मैट्रिक्स का इनवर्स हम adjoint कंसेप्ट से सॉल्व कर सकते हैं। तो वो फार्मूला क्या होता है स्टूडेंट, याद रखिएगा, one upon determinant of A into adjoint A. ऐसे सवाल आया करता है एग्जाम में, ऐसे सवाल आया करता है। तो ये भी रिजल्ट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। एक मैट्रिक्स का इनवर्स हम कैसे फाइंड आउट करेंगे, तो उसकी फार्मूला होती है one upon determinant of A into adjoint A.
इसमें एक बात आप लोग याद रखे रहेंगे कि हम उसी मैट्रिक्स का इनवर्स निकाल सकते हैं जो मैट्रिक्स नॉन सिंगुलर हो। जो मैट्रिक्स क्या हो, नॉन सिंगुलर हो। नॉन सिंगुलर का मतलब होता है स्टूडेंट उस मैट्रिक्स का Determinant जीरो के इक्वल नहीं होनी चाहिए। अगर एक मैट्रिक्स का Determinant को जब आप एवेल्यूट करेंगे यानी वैल्यू जब निकालिएगा और जीरो अगर आ गया तो फिर उस मैट्रिक्स का इनवर्स एग्जिस्ट नहीं होता है, यानी उसका इनवर्स फाइंड आउट नहीं होता है। जिस मैट्रिक्स का Determinant का वैल्यू जीरो के इक्वल नहीं होएगा उसी मैट्रिक्स का हम लोग इनवर्स फाइंड आउट करते हैं। तो वेरी इंपॉर्टेंट नोट, इसको भी आप लोग नोट कर लीजिएगा, ठीक है स्टूडेंट। थर्ड जो रिजल्ट है, थर्ड रिजल्ट वो क्या है, A be a non singular matrix of order है। यहाँ एक मैट्रिक्स ए है, ठीक है, आ, कैसा मैट्रिक्स है, नॉन सिंगुलर है। तो उस मैट्रिक्स का adjoint का Determinant, इस मैट्रिक्स का adjoint का Determinant क्या होता है student, determinant of A upon N minus one, यानी Determinant अपो सॉरी Determinant का पावर है एन माइनस वन। एन यहाँ क्या बताएगा स्टूडेंट, तो एन यहाँ पर आपका है ऑर्डर, ठीक है, ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स, ठीक है, ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स। सवाल आपको क्या है, कोई मैट्रिक्स आपको दे देगी, कोई मैट्रिक्स आपको दे दिया, ठीक है स्टूडेंट। अब उसका आपको निकालने बोलेगा फाइंड adjoint ए का Determinant, तो स्टूडेंट क्या करेगा, adjoint निकालेगा फिर Determinant फाइंड आउट करेगा। अगर आपको रिजल्ट पता होगा स्टूडेंट कि adjoint ए का Determinant क्या होता है स्टूडेंट, Determinant ऑफ ए का पावर एन माइनस वन, तो वो क्या करेगा, जो मैट्रिक्स ए है इसका Determinant निकालेगा और इस फार्मूले में बैठा देगा, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए कोई मैट्रिक्स आपको ए, जैसे मान लीजिए यहाँ पर आपका मैट्रिक्स ए के रूप में मान लीजिए यहाँ पर वन टू थ्री फोर है, तो इसको आपको फाइंड करने बोलिया adjoint ए का Determinant, तो स्टूडेंट क्या करेगा, इसका adjoint निकालेगा फिर इसका Determinant निकालेगा। लेकिन अगर स्टूडेंट को पता है कि नहीं adjoint ए का जो Determinant होता है वो Determinant ऑफ ए का पावर एन माइनस वन होता है, तो वो क्या करेगा, सीधे इस मैट्रिक्स का Determinant निकालेगा। तो Determinant निकालिए इस मैट्रिक्स का, क्या आ जाएगा, प्रोडक्ट ऑफ मेन डायगोनल यानी क्या हो गया फोर माइनस सिक्स यानी क्या हो गया माइनस टू। अब क्या करेगा स्टूडेंट, माइनस टू का पावर एन माइनस वन, तो कितना ऑर्डर का है, टू बाई टू ऑर्डर का है, तो एन का वैल्यू क्या हो गया टू माइनस वन, तो माइनस टू का पावर वन यानी कि आंसर हो गया माइनस टू। क्विक आंसर बता दीजिएगा आप। ऐसे हम अभी आपको इसका सवाल भी बताएंगे, इस रिजल्ट पर आपको सवाल भी बताएंगे ताकि आपको चीज़ें फील हो जाए, ठीक है स्टूडेंट। तो याद रखिए रहिएगा adjoint ए का Determinant क्या होता है स्टूडेंट, Determinant ए का पावर एन माइनस वन। तो जितना भी हम रिजल्ट आपको यहाँ बता रहे हैं वो सारे रिजल्ट पर आपको अभी हम सवाल बताने वाले हैं, जिससे सारे रिजल्ट आपको क्या हो जाए, फील हो जाए, ठीक है स्टूडेंट। तो एक चीज़ याद रखिएगा, सारा जो रिजल्ट है वो वेरीफाइड है, ठीक है, तो यहाँ पर आपको रिजल्ट को यूज करने सीखना है। तो वीडियो को पॉज करके सारे रिजल्ट को आप लोग क्या कर लीजिए स्टूडेंट, नोट कर लीजिए। मैं अभी आपको नेक्स्ट और कुछ रिजल्ट बताएंगे तब फिर सवाल बताएंगे, ठीक है स्टूडेंट्स। तो नोट कीजिए इसको। तो स्टूडेंट्स अब हम लोग नेक्स्ट जो रिजल्ट है उस रिजल्ट को हम discuss करते हैं। तो नेक्स्ट रिजल्ट आपका क्या है student, if A is a non singular square matrix, कैसा matrix student, square matrix, then क्या होता है student, adjoint, adjoint of A, ठीक है student, adjoint, adjoint of A. बात समझिएगा कि यहाँ पर सबसे पहले हम उस मैट्रिक्स का adjoint of ए निकालेंगे, अब फिर इस मैट्रिक्स का adjoint निकालोगे तो क्या लिखेंगे, adjoint, adjoint of ए, ठीक है। कोई मैट्रिक्स ए है उसका आपने adjoint निकाला, अब फिर उसका हम adjoint निकालेंगे तो ये लिखेंगे adjoint, adjoint of ए। क्या पढ़ेंगे student, adjoint, adjoint of A. तो adjoint, adjoint of ए का जो result होता है स्टूडेंट, वो result ये है, determinant of A, determinant of A का पावर क्या है, N minus two into A है। तो ये result आप याद रखेंगे, ठीक है। और दूसरा result क्या, इसी का जब हम determinant, ये इसका मतलब होता है स्टूडेंट determinant, इसका मतलब determinant, इसी का जब determinant निकालेंगे तो क्या होगा स्टूडेंट, ये result किसके इक्वल होता है, determinant of A N minus one का स्क्वायर। अगर हमको ये फाइंड करने के लिए बोल दिया जाए, ठीक है, ये हमको फाइंड करने बोल दिया जाए, इसका determinant फाइंड करने के लिए बोल दिया जाए, ठीक है स्टूडेंट, इसका determinant, determinant हमको फाइंड करने के लिए बोल दिया जाए, तो अगर result आपको याद है तो बहुत इजीली सॉल्व कर पाइएगा। अगर result याद नहीं है तो फाइंड आउट तो कर सकते हैं, लेकिन कैलकुलेशन बहुत लेंथी हो जाएगा। उस मैट्रिक्स का पहले adjoint निकालेंगे, फिर उसका adjoint निकालेंगे, तब जाकर determinant निकालेंगे। लेकिन अगर result आपको पता है कि नहीं ये determinant of A N minus one के स्क्वायर के बराबर होता है, तो सवाल चुटकी में सॉल्व हो जाएगा, यूं सवाल सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। जो मैट्रिक्स है उसका determinant निकालना है और determinant का वैल्यू यहाँ रख देना है और उसका पावर क्या लिख देना है, एन माइनस वन का स्क्वायर। यहाँ एन क्या है, ये जो एन है वो एन क्या है, तो यहाँ लिख देते हैं स्टूडेंट, लिख देते हैं यहाँ पर जो एन है, यहाँ लिख दीजिएगा वेयर, यहाँ एन जो है, वेयर एन जो है यहाँ पर स्टूडेंट वो है ऑर्डर, ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स, यानी कि ये एन जो है मैट्रिक्स का ऑर्डर बताएगा। अगर टू बाय टू ऑर्डर का होगा तो एन का वैल्यू यहाँ टू हो जाएगी, ठीक है स्टूडेंट, क्या हो जाएगी, टू हो जाएगी। तो बहुत इजीली सॉल्व हो जाएगा ये result अगर आपको पता है तो। ये नेक्स्ट result था, very important, very very important. मैं अभी इसका सवाल भी आपको बताऊंगा, पहले अभी result को हम discuss कर लें, result को पहले आप लिख लीजिए, उसके बाद मैं इस पर सवाल भी बताएंगे ताकि चीज़ें बहुत क्लियर हो जाए आप लोग को, ठीक है स्टूडेंट। नेक्स्ट result क्या है, A is a non singular matrix. कैसा मैट्रिक्स, स्क्वायर मैट्रिक्स। जहां भी मैट्रिक्स लिखा हुआ है समझिए स्क्वायर मैट्रिक्स।
Non singular matrix. Then इसका मतलब क्या है, Determinant ऑफ ए इनवर्स किसके इक्वल होता है, determinant of A, determinant of inverse. इसको आप दैट इज, इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं, क्या लिखा हुआ है, इनवर्स ऑफ Determinant को हम 1 अपॉन Determinant ऑफ ए भी लिख सकते हैं, या इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, या ऐसे भी लिख सकते हो। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब क्या है स्टूडेंट, Determinant किसका, ए इनवर्स का, 1 अपॉन, इसको हम क्या बोलेंगे स्टूडेंट, Determinant ऑफ ए बोलेंगे। ठीक है, तो ये चीज को आप ऐसे भी लिख सकते हो। तो ये भी आपका very important result, question number 5, result number 5। Next result क्या है, 6 जो रिजल्ट है, for A and B non singular matrix. कैसा मैट्रिक्स, स्क्वायर मैट्रिक्स। तो A and B non singular matrix के लिए ये दो इंपॉर्टेंट रिजल्ट है कि दोनों मैट्रिक्स का जब प्रोडक्ट करेंगे, उसका जब adjoint निकालेंगे तो वो adjoint इक्वल होता है adjoint of B into adjoint of A, not adjoint A into adjoint B. यहाँ पर स्टूडेंट मिस्टेक होता है, adjoint A into adjoint B कहता है, लेकिन नहीं होती है, adjoint B into adjoint A किसके इक्वल होता है student, adjoint of A B. अगर हमको adjoint of A B find करना है तो हम क्या करें, जैसे ए और बी कोई दो मैट्रिक्स है, अब दोनों का adjoint निकालिए, इसका भी adjoint निकाल लीजिए, इसका भी adjoint निकाल लीजिए। ठीक है स्टूडेंट, अब इसको इससे प्रोडक्ट कर दीजिए, तो इसको जब इससे प्रोडक्ट कर दीजिएगा तो वो आएगा adjoint of, adjoint of A B. तो ये, और सेकंड क्या है, ए बी का inverse, B inverse into A inverse. कोई दो मैट्रिक्स लेकर ये भी रिजल्ट को आप वेरीफाई कर सकते हो, ये भी रिजल्ट को आप वेरीफाई कर सकते हो। कभी-कभी सवाल वेरीफाई पर भी आ जाता है, दो मैट्रिक्स आपको दे देगा, अब बोलेगा वेरीफाई that, ये रिजल्ट आपको लिख देगा। तो कभी-कभी वेरिफिकेशन पर भी सवाल आ जाता है, रिजल्ट को ही वेरीफाई कीजिए, दो मैट्रिक्स आपको दे देगा और रिजल्ट को वेरीफाई कीजिए। ठीक है स्टूडेंट, तो ये आपका 6 वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रिजल्ट किसका स्टूडेंट, adjoint of matrix का। तो इसको आप लोग वीडियो को पॉज करके नोट डाउन कीजिए, उसके बाद अभी आप लोग को हम इससे रिलेटेड प्रॉब्लम्स सॉल्व करने वाले हैं। ठीक है स्टूडेंट, जिससे आपको ये टॉपिक क्लियर हो जाएगा। तो नोट डाउन कीजिए, फिर मैं सवाल बताता हूँ। तो स्टूडेंट्स अब जो हम लोग हैं, जो रिजल्ट आप लोगों को भी बताया उस रिजल्ट पर कुछ हम क्वेश्चन काउंटर कर रहे हैं। तो आइए स्टूडेंट, मैं यहाँ पर जो दो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 1 और क्वेश्चन नंबर 2, this is very important question. ठीक है स्टूडेंट, तो क्वेश्चन नंबर 1 और क्वेश्चन नंबर 2 ये क्या एक एमसीक्यू क्वेश्चन है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन क्या बोल रहा है स्टूडेंट कि let A B a non singular matrix, ठीक है, let A be a non singular matrix of order three by three, या ऑर्डर 3 भी सिंपली लिख सकता है, तो ऑर्डर थ्री बाई थ्री। देन इसका मतलब क्या है स्टूडेंट, इसका मतलब क्या है, Determinant, determinant of adjoint of A is equal to option A determinant of, option B determinant of A का पावर 2 है, option C determinant of A का पावर 3 है, और option D 3 determinant of A. तो कमेंट सेक्शन हमको बताइए कौन सा ऑप्शन होगा यहाँ पर। ठीक है स्टूडेंट, ऐसे मैं इसका Solution यहाँ बता रहा हूँ।
तो बहुत ही इजीली सॉल्व हो जाएगा स्टूडेंट। अभी अभी आप लोग को हम बताए हुए हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन का जो Solution अगर हम देखें, इसकी Solution अगर हम देखें, इसकी Solution, ठीक है, बहुत इजी बन जाएगा, बहुत इजीली सॉल्व हो जाएगी। अभी आप लोग को हम बताएँ, क्या बताएँ कि determinant sorry adjoint of A का Determinant, Determinant of ए का पावर एन माइनस वन, ये आपको बताया, ठीक है स्टूडेंट। Determinant ऑफ ए का पावर एन माइनस वन, तो एन यहाँ क्या है, एंड ऑर्डर, तो ऑर्डर यहाँ क्या है, थ्री बाई थ्री मतलब थ्री। तो यहाँ पर लिखेंगे स्टूडेंट Determinant ऑफ ए का पावर एन का वैल्यू यहाँ हो गया थ्री माइनस वन, तो Determinant ऑफ ए का पावर क्या हो गया तुम्हारा टू। तो कौन सा ऑप्शन यहाँ हो जाएगा बताइए आप ही लोग। तो सर ऑप्शन बी हो जाएगी, तो ऑप्शन बी हो जाएगी। अब यहाँ पर क्या है स्टूडेंट, क्वेश्चन में जो टू है वो क्या है, if A is invertible matrix of order two then determinant of A inverse. तो अभी अभी आप लोग को हम बताएँ स्टूडेंट कि Determinant, Determinant of A inverse को हम लिख सकते हैं one upon Determinant of A, या इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, Determinant का मतलब vertical line, A inverse equal to one upon Determinant of A. तो आइए Determinant ऑफ ए इनवर्स किसके इक्वल आता है, one upon Determinant of A. तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा स्टूडेंट, ऑप्शन बी हो जाएगी। तो क्वेश्चन नंबर वन का भी ऑप्शन बी और क्वेश्चन टू का भी ऑप्शन क्या हो जाएगा स्टूडेंट, बी हो जाएगा। तो कितना इजीली रिजल्ट से सॉल्व हो गया। क्वेश्चन नंबर वन को इस तरह भी सवाल आपको दे सकता है स्टूडेंट, क्वेश्चन नंबर वन को भी ऐसे सवाल दे सकता है। मान लीजिए कोई मैट्रिक्स ए है, इसकी ऑर्डर आपको बोल दी गई, A is, A is matrix, A is matrix of order आपको बोल दी गई, ऑर्डर आपको बोल दी गई थ्री बाई थ्री, और आपको Determinant ऑफ ए का वैल्यू आपको दे दिया है फाइव, ठीक है स्टूडेंट। अब फाइंड आपको करने बोला adjoint ए का Determinant, तो बस सिंपली बन जाएगा adjoint ए का Determinant, Determinant ऑफ ए का पावर एन माइनस वन, तो Determinant ऑफ ए का पावर एन माइनस वन, तो एन का मतलब होता है ऑर्डर, ऑर्डर यहाँ क्या है थ्री बाई थ्री, तो थ्री बाई थ्री का मतलब थ्री, तो यहाँ एन का वैल्यू का थ्री माइनस वन, तो Determinant ऑफ ए का वैल्यू क्या है फाइव, तो यहाँ रख दीजिए Determinant ऑफ ए का वैल्यू फाइव और थ्री में एक हटाइए टू, तो फाइव का स्क्वायर यानी क्या होगा ट्वेंटी फाइव। आंसर क्या होगा स्टूडेंट ट्वेंटी फाइव। तो कितना आसानी से एक रिजल्ट से सॉल्व हो गया, ठीक है स्टूडेंट। तो आइए अब हम लोग नेक्स्ट सवाल की ओर चलते हैं। तो अब वीडियो को पॉज करके इसको नोट डाउन कीजिए, मैं आपको नेक्स्ट टाइप ऑफ क्वेश्चंस आप लोग को बताते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स, नोट डाउन कीजिए।
तो स्टूडेंट्स अब हम लोग, अ, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है student, if A is a invertible matrix, एक ऐसा मैट्रिक्स स्टूडेंट इन्वर्टिबल मैट्रिक्स है, मतलब नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स है, जिस मैट्रिक्स में का इन्वर्टिबल एग्जिस्ट होता है, मतलब इनवर्स एग्जिस्ट होता है, उस मैट्रिक्स को हम क्या बोलते हैं, नॉन सिंगुलर कहते हैं। ठीक है स्टूडेंट, तो ए एक नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स है, कितना ऑर्डर का है, थ्री बाय थ्री ऑर्डर, मतलब थ्री ऑर्डर का। ठीक है स्टूडेंट, यानी एन आपका क्या हो गया, थ्री हो गया। तो यहां पर आपको फाइंड क्या करना है, adjoint adjoint of ए और फिर इसी का Determinant. इसका मतलब क्या है स्टूडेंट, Determinant, जबकि गिवन पार्ट क्या है, determinant of A equal to two. अगर फर्स्ट लुक देखा जाए क्वेश्चन को तो लगेगा कि सवाल नहीं बनेगा, बहुत डिफिकल्ट है। जो मैट्रिक्स है उसका adjoint निकालिए, फिर उसका adjoint निकालिए, मैट्रिक्स ए तो गिवन ही नहीं है तो कैसे फाइंड आउट होगा। तो अगर आपको नहीं पता है तो ये पक्का ये सवाल आपसे नहीं बनने वाला है। और इस तरह का सवाल चाहे वो बोर्ड एग्जाम में हो चाहे कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में हो, इस तरह का सवाल ट्रिकी टाइप का जो सवाल होते हैं वो एग्जाम में आया करते हैं। तो स्टूडेंट ये सब क्वेश्चन पर कुछ, आ, ध्यान दीजिएगा, ठीक है, जो आपको हम बता रहे हैं। तो आइए स्टूडेंट कैसे ये सवाल सॉल्व हो जाएगा। तो अगर आपको रिजल्ट पता है तो ये सवाल बनाने में आपको समय नहीं लगेगा। तो अभी अभी आपको रिजल्ट बताया स्टूडेंट कि adjoint, adjoint, adjoint of A क्या बताया स्टूडेंट, Determinant of ए का power n minus two into A, ये होता है। एन यहाँ क्या है स्टूडेंट, ऑर्डर, जबकि ऑर्डर यहाँ दिया हुआ है थ्री, तो एन का वैल्यू रख दिए थ्री, इतना बराबर ये रिजल्ट होती है। अगर पता है तो सवाल सॉल्व हो गया, नहीं पता नहीं सॉल्व होगा। इसलिए हम बार बार कह रहे हैं कि रिजल्ट बहुत इंपॉर्टेंट स्टूडेंट्स को दिमाग में रखा कीजिएगा, तभी ये सवाल सॉल्व होंगे। इस टाइप के सवाल जिसको हम ट्रिकी टाइप का सवाल कहते हैं, रिजल्ट बेस्ड सवाल, रिजल्ट पता है तो सवाल you solve हो जाएगा, नहीं पता है तो नहीं सॉल्व होगा। तो इसका रिजल्ट ये होता है, Determinant of ए का power n minus two into A, N का वैल्यू थ्री है, थ्री रख दिए, three minus two into A, तो थ्री में टू घटाइए वन, तो Determinant का पावर यानी यहाँ पर क्या हो गया स्टूडेंट, Determinant का पावर यहाँ क्या आ गया वन, और Determinant का पावर वन मतलब वन, लिखिए चाहे नहीं लिखिए कोई दिक्कत नहीं है। अब इसका वैल्यू आपका क्या दिया हुआ टू, तो इसका वैल्यू हम यहाँ पर, इसका वैल्यू यहाँ टू रख दिए और ए आपका टू है। आंसर क्या होगा स्टूडेंट, टू ए। ऑप्शन भी दे सकता है, ऑप्शनल टाइप में भी क्वेश्चन डाला, डाला जा सकता है, तो टू ए इसके आंसर हो गए। अब आइए स्टूडेंट, अब इसी का Determinant निकालना है, तो ये भी रिजल्ट आपको पता है, determinant of adjoint adjoint of A क्या होता है स्टूडेंट, Determinant of ए का पावर एन माइनस वन का स्क्वायर है, ये टू है स्क्वायर, तो यार एन क्या है स्टूडेंट, एन यहाँ पर क्या है स्टूडेंट, ऑर्डर, ऑर्डर क्या है, थ्री है, तो एन का वैल्यू थ्री हो गया, थ्री माइनस वन का स्क्वायर, तो थ्री में वन घटाइए टू, टू का स्क्वायर यानी क्या हो गया फोर, और Determinant ऑफ ए क्या दिया हुआ टू, तो Determinant ऑफ ए का वैल्यू रख दिया टू, तो टू का पावर फोर यानी क्या हो गया तुम्हारा सिक्सटीन हो गया। तो ये ट्रिकी टाइप का क्वेश्चन था, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, तो इसको वीडियो पॉज करके इसको नोट कर लीजिए। इस तरह का सवाल अब हम ऑर्डर यहाँ चेंज कर देंगे, थ्री बाय थ्री ऑर्डर की जगह टू बाय टू ऑर्डर दे देंगे, Determinant ऑफ ए के जगह टू के जगह हम फाइव कर देंगे, सिक्स कर देंगे, तो क्या इस सवाल नहीं सॉल्व होगा? हाँ सर, इस तरह का सवाल अब सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, इस टाइप का सवाल अब हम लोग से क्या हो जाएगा, सॉल्व हो जाएगा। तो बहुत इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट रिजल्ट, इसलिए बता दिए, फील भी हो गया होगा आप लोग को, तो उसको नोट डाउन कर लीजिए वीडियो को पॉज करके। अब नेक्स्ट टाइप ऑफ क्वेश्चन क्या है स्टूडेंट, इनवर्स। इनवर्स निकालना है आपको, ठीक है। इनवर्स किसका, ए मैट्रिक्स का, यानी आपको क्या फाइंड करना है स्टूडेंट, क्या फाइंड करना है, ए इनवर्स फाइंड करना है आपको। इनवर्स का मतलब जिस मैट्रिक्स का निकालना है उसको हम ए इनवर्स बोलते हैं, ठीक है, या इनवर्स के जगह ए इनवर्स भी लिखा जा सकता है। तो find A inverse for matrix A. तो स्टूडेंट ए इनवर्स आपको निकालना है, तो इसका फार्मूला आपको पता है student, one upon determinant of A adjoint A. अगर आपको मैट्रिक्स का adjoint निकालने आ गया, सीख लिए आप लोग, तो इनवर्स बहुत इजीली आप निकाल सकते हो। हम यहाँ टू बाय टू ऑर्डर के लिए बता रहे हैं, आप थ्री बाय थ्री ऑर्डर के लिए भी बना सकते हो कि थ्री बाय थ्री ऑर्डर के लिए भी adjoint कैसे फाइंड होता है मैं आपको सिखा चुका हूँ, ठीक है स्टूडेंट। तो टू बाय टू ऑर्डर के लिए हम बता रहे हैं, थ्री बाय थ्री ऑर्डर के लिए आप लोग सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक है स्टूडेंट। आइए, तो जो मैट्रिक्स आपको जो दिया हुआ ए, उसको सबसे पहले Determinant निकालेंगे। तो ये रेक्टेंगुलर एरिया को चेंज कर देना है वर्टिकल लाइंस में, इसका वैल्यू भी एवोल्यूट कर लेना है। तो product of main diagonal minus product of off diagonal, तो क्या होगा स्टूडेंट, फोर्टीन not equal to zero. इसका मतलब है कि ये मैट्रिक्स नॉन सिंगुलर है, तो इसका मतलब है कि इसमें इनवर्स फाइंड आउट होगा। अगर ये Determinant जीरो के इक्वल हो जाता तो यहीं पर लिख देते हैं कि इसका इनवर्स नहीं फाइंड आउट होगा, लेकिन इस मैट्रिक्स का इनवर्स फाइंड आउट होगा कि इसका Determinant जीरो के इक्वल नहीं आया, क्या आया, फोर्टीन आया। अब स्टूडेंट इस मैट्रिक्स का अब adjoint निकालना है, तो adjoint कैसे निकलता है, कोफैक्टर एलिमेंट का मैट्रिक्स। तो जो मैट्रिक्स है उसको Determinant में आपने चेंज करा, जितने भी एलिमेंट है सबका कोफैक्टर आप निकालिए, तो वही लिखे हैं cofactors of determinant of A are given as. तो इस एलिमेंट का कोफैक्टर ए वन वन हुआ, तो इस एलिमेंट का कोफैक्टर यानी इसका रॉ कॉलम छोड़ दीजिए, क्या आया थ्री। इस एलिमेंट का कोफैक्टर क्या हुआ ए वन टू, इसका रॉ कॉलम छोड़ दीजिए, क्या आया फोर, लेकिन वन और टू ऑड पोजीशन है इसलिए माइनस लग गया। इसका कोफैक्टर ए टू वन हुआ, इसका रॉ कॉलम छोड़ दीजिए, क्या हो गया माइनस टू हो गया, लेकिन ये कैसा पोजीशन है, ऑड पोजीशन है, इससे नेगेटिव लग गई। अब आइए इसका कोफैक्टर क्या हो गया ए टू टू, इसका रॉ कॉलम छोड़ दीजिए, क्या हो गया टू हो गया, ठीक है स्टूडेंट। तो टू टू कैसा पोजीशन है, इवन पोजीशन है इसलिए पॉजिटिव होगा।
ठीक है, तो अब ये जो कॉफैक्टर आया, अब इसका मैट्रिक्स बना लेना है। तो आइए adjoint of A is the matrix किसका, ट्रांसपोज एलिमेंट का। तो फर्स्ट रो का कॉफैक्टर क्या है, three minus four, three minus four. Second row cofactor क्या है, टू है और टू है, तो टू और टू। अब इसका ट्रांसपोज, टी का मतलब ट्रांसपोज, जब ट्रांसपोज निकाल देंगे तो इसका रो कॉलम में चेंज, सेकेंड रो को सेकेंड कॉलम में, तो इसका ये ट्रांसपोज हो गई। तो ये जो मैट्रिक्स आपका आया इसको हम क्या बोलेंगे, adjoint ऑफ ए कहेंगे। अब adjoint ऑफ ए कहेंगे तो जो फार्मूला होता है उस फार्मूले में पुटअप कर दीजिए, one upon determinant of A क्या है, फोर्टीन, adjoint ऑफ ए जो आया वो लिख दीजिए। तो बहुत ईजी है इनवर्स फाइंड आउट करना। तो मैंने टू बाई टू ऑर्डर के लिए बताया, आप थ्री बाई थ्री ऑर्डर के लिए भी बना सकते हो, ठीक है। और अगर नहीं बने तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा, तो थ्री बाई थ्री ऑर्डर का भी हम आप लोग को बता देंगे, ठीक है। लेकिन जरूर बन जाएगा। अगर जिसको adjoint फाइंड आउट करने सीख लिया उसके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं, कि फार्मूला ये होता है, फार्मूला ये होता है। अब फार्मूला बेस्ड सवाल बहुत ईजी होती है, ठीक है स्टूडेंट। तो इसको नोट डाउन कर लीजिए वीडियो को पॉज करके। तो स्टूडेंट्स अब हम लोग नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो क्वेश्चन क्या है स्टूडेंट्स, तो सो that matrix A दिया हुआ है two minus three three four, satisfy the equation. क्या equation student, A square minus six A plus seventeen I equal to zero, ठीक है। यानी ये मैट्रिक्स इस इक्वेशन को सेटिस्फाई होएगा या नहीं होएगा ये आपको शो करना है, ठीक है स्टूडेंट। और इस इक्वेशन से आपको क्या फाइंड करना है स्टूडेंट, ए इनवर्स फाइंड करना है। तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन स्टूडेंट, ये आपका एनसीईआरटी से रिलेटेड क्वेश्चन है ये आपका, ठीक है। तो आइए इसको सॉल्व करते हैं, कैसे सॉल्व करेंगे। तो आइए पहले इस इक्वेशन को सेटिस्फाई होएगा ये मैट्रिक्स ए कि नहीं वो पहले चेक करना है। तो सबसे पहले जो इक्वेशन उसको लिखिए। तो ए स्क्वायर को हम लिख सकते हैं A into A minus six A plus seventeen. तो मैट्रिक्स ए क्या दिया हुआ है, two minus three three four. तो मैट्रिक्स ए के जगह हम लिख दिए two minus three three four, matrix A है जो two minus three three four, ये लिख दिए स्टूडेंट। अब आइए माइनस सिक्स ए मैट्रिक्स जो दिया हुआ है उसको उतार देना है, सेवनटीन। और यहाँ क्या है स्टूडेंट, आई है, आई आई। तो यहाँ जो आई स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, मैट्रिक्स ए है टू बाई टू ऑर्डर, तो आई भी आपका क्या होगा, टू बाई टू ऑर्डर का। याद रखिएगा गिवन मैट्रिक्स जितना ऑर्डर का होगा आई भी उतना ही ऑर्डर की होगी, ठीक है स्टूडेंट्स। अब ये दोनों मैट्रिक्स के बीच में प्रोडक्ट है। अब प्रोडक्ट करने तो आता ही स्टूडेंट कि हम जब एक मैट्रिक्स को दूसरे मैट्रिक्स से प्रोडक्ट करते हैं तो फर्स्ट मैट्रिक्स का हम रॉ लेते हैं और मल्टीप्लाई किससे करते हैं स्टूडेंट, कॉलम से। तो फर्स्ट रो को फर्स्ट कॉलम से मल्टीप्लाई किए तो ये एलिमेंट आया, फर्स्ट रो को सेकंड कॉलम से मल्टीप्लाई किए तो ये एलिमेंट आया। कैसे मल्टीप्लाई होता है पता ही है, first first element plus second second element.
उसी तरह फिर सेकेंड रो को फर्स्ट कॉलम से मल्टीप्लाई किए, थ्री टू जा सिक्स, फिर प्लस फोर थ्री जा ट्वेल्व, फिर इसको इस कॉलम से मल्टीप्लाई किए तो ये आया आपका। तो प्रोडक्ट करें तो आपको सिखाई ही है, तो दोनों मैट्रिक्स को प्रोडक्ट किए तो ये आया। अब आइए माइनस सिक्स से मल्टीप्लाई कर दिए, मैट्रिक्स के आगे एलिमेंट सिक्स है तो ये सिक्स से हम क्या कर दिए, सारे एलिमेंट से मल्टीप्लाई कर दिए, क्योंकि आपको पता है कि मैट्रिक्स का कोई स्केलर होता है तो वो स्केलर हर एलिमेंट से मल्टीप्लाई हो जाती है। तो माइनस सिक्स से जब मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ क्या हो जाएगा, प्लस। तो माइनस सिक्स को टू से मल्टीप्लाई किए, माइनस सिक्स को माइनस थ्री से मल्टीप्लाई किए, माइनस सिक्स को थ्री से मल्टीप्लाई किए, माइनस सिक्स को फोर से मल्टीप्लाई किए। अब यहाँ सेवनटीन को फिर मल्टीप्लाई कर दिए, सेवनटीन को वन से मल्टीप्लाई किया सेवनटीन, सेवनटीन को जीरो से मल्टीप्लाई जीरो, सेवनटीन को जीरो से मल्टीप्लाई किया जीरो, सेवनटीन को वन से मल्टीप्लाई किया सेवनटीन। ठीक है स्टूडेंट, अब यहाँ पर देखिए दोनों मैट्रिक्स के बीच में प्लस है, जब दोनों मैट्रिक्स के बीच में प्लस है तो क्या होगा, एलिमेंट ऐड हो जाएगा। तो फर्स्ट फर्स्ट एलिमेंट ऐड कीजिए, second second element, third third element, fourth fourth element. तो माइनस ट्वेल्व को सेवनटीन से जोड़िएगा तो क्या आएगा, फाइव, एटीन को जीरो से जोड़िएगा तो एटीन, माइनस एटीन को जीरो से जोड़िएगा minus eighteen, minus twenty four को सेवनटीन से जोड़िएगा माइनस सेवन, और फोर में माइनस नाइन जोड़िए minus five, minus eighteen, eighteen और सेवन। ठीक है स्टूडेंट, अब दोनों मैट्रिक्स के बीच में फिर प्लस है, तो दो मैट्रिक्स के बीच में प्लस मतलब समझ गए ना, एलिमेंट को प्लस करना मतलब मैट्रिक्स का एडिशन मतलब एलिमेंट का एडिशन। तो first first element, second second, third third, fourth fourth. तो माइनस फाइव को फाइव से जोड़ेंगे जीरो, माइनस एटीन को एटीन से जोड़ेंगे जीरो, एटीन को माइनस एटीन से जोड़ेंगे जीरो, सेवन को माइनस सेवन से जोड़ेंगे जीरो। तो सारा एलिमेंट जीरो हो गया। और आपको पता है स्टूडेंट, एक मैट्रिक्स का अगर सारा एलिमेंट जीरो हो जाए तो उसको हम क्या बोलते हैं, जीरो मैट्रिक्स कहते हैं। तो A square minus six A plus seventeen I क्या आ गया, जीरो आ गया। ये आपको प्रूव करना था कि इतना बराबर जीरो प्रूव करना था, जीरो आ गया। तो इसका मतलब ये हुआ स्टूडेंट कि ये मैट्रिक्स इस इक्वेशन को क्या कर रहा है, सेटिस्फाई कर रहा है। तो ये हुआ एक पार्ट। अब हम इस इक्वेशन से ए इनवर्स फाइंड करना है। ठीक है स्टूडेंट, तो इसको वीडियो को पॉज करके नोट कीजिए, उसके बाद हम सेकेंड पार्ट आपको हम बताने जा रहे हैं। ठीक है कि इस इक्वेशन से हम ए इनवर्स कैसे फाइंड करेंगे। ठीक है स्टूडेंट, तो नोट डाउन कीजिए पहले। तो स्टूडेंट अब हम लोग सेकेंड पार्ट आते हैं। तो ये सेटिस्फाई होने के बाद ए इनवर्स फाइंड करना है। तो इस इक्वेशन से ए इनवर्स कैसे फाइंड करेंगे, तो जो इक्वेशन स्टूडेंट उसको लिख देना है। इक्वेशन मैंने यहाँ लिख दिया। अब इससे ए इनवर्स फाइंड करना है तो कैसे फाइंड करेंगे, तो देखिए student A square minus six A plus seventeen I को उधर ले गए, माइनस सेवनटीन आई, याद रखिए कॉन्स्टेंट टर्म को उधर ले जाइएगा आप। ठीक है, ये जो कॉन्स्टेंट टर्म है उसको उधर ले जाइएगा। ठीक है, सेवनटीन उधर ले गए तो माइनस सेवनटीन ये आई तो आइडेंटिटी मैट्रिक्स है, पता ही है आप लोग को आई मतलब आइडेंटिटी मैट्रिक्स है। अब जो इक्वेशन आपका ये जो है उस इक्वेशन में एक इनपुट डालना है, वो क्या है स्टूडेंट, ए इनवर्स। यानी इक्वेशन में आपको ए इनवर्स से मल्टीप्लाई करना है। किससे मल्टीप्लाई करना है स्टूडेंट, ए इनवर्स से। तो जब इक्वेशन में ए इनवर्स से मल्टीप्लाई करेंगे स्टूडेंट, थ्रू आउट इससे मल्टीप्लाई होगा, इसमें मल्टीप्लाई होगा, इसमें मल्टीप्लाई होगा। तो आइए ए स्क्वायर में ए इनवर्स मल्टीप्लाई किए तो A square into A inverse minus six A into A inverse minus seventeen I into A inverse. तो इसमें भी मल्टीप्लाई करा, इसमें भी करा, इसमें भी करा, ठीक है स्टूडेंट। अब आइए A square into A inverse को आप लिख सकते हैं, दो ए है यहाँ पर, एक ए बाहर कर लीजिए और एक ए को इसके साथ लिख दीजिए, तो ए इंटू ए इनवर्स, ठीक है। थोड़ा सा अरेंज करना है आप लोग को, ठीक है स्टूडेंट्स। दो ए है तो एक ए बाहर रखें, एक ए इसके साथ मल्टीप्लाई कर दीजिए, ठीक है स्टूडेंट, ये आपका हो गया। फिर आइए six A into A inverse जैसे वैसे लिख देना है, माइनस सेवनटीन बाहर रखिए, आई इंटू ए इनवर्स को एक साथ लिखना है स्टूडेंट। अब आइए student A into A inverse क्या होता है स्टूडेंट, आई। एक चीज याद रखिएगा कि आप लोग को पता है स्टूडेंट कि एक मैट्रिक्स को अगर हम आई के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होता है स्टूडेंट, ए होता है। किसी भी मैट्रिक्स को आई से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा स्टूडेंट, ए आएगा आपका, ठीक है। आई मतलब आइडेंटिटी मैट्रिक्स, आइडेंटिटी मैट्रिक्स को अगर हम किसी मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो वही जो मैट्रिक्स वही आएगा, ठीक है। और ए को जब उधर ले जाएंगे स्टूडेंट तो क्या हो जाएगा, I equal to ए को उधर ले जाइए तो ए इंटू ए इनवर्स, चाहे ए इनवर्स इंटू ए, एक ही बात होता है। तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। तो यहाँ ए इंटू ए इनवर्स क्या होता है student, I, A into A inverse क्या हो गया, आई माइनस सेवनटीन, आई को ए इनवर्स मतलब किसी भी मैट्रिक्स या इनवर्स ऑफ मैट्रिक्स को आई से मल्टीप्लाई करेंगे तो जो मैट्रिक्स है वो मैट्रिक्स उतार देना है। तो आई को इससे मल्टीप्लाई होगा तो जो मैट्रिक्स है उसको उतार देना है, ए इनवर्स, ठीक है स्टूडेंट। अब यहाँ पर देखिए हमको तो यही ए इनवर्स फाइंड करना है। अब ये माइनस सेवनटीन को इधर डिवाइड कर दीजिए, लेकिन उससे पहले ए इंटू आई के जगह हम क्या लिख सकते हैं student, A minus six I लिख दिए, अब माइनस सेवनटीन ए इनवर्स लिख दिए। अब माइनस सेवनटीन को इधर डिवाइड कर दीजिए, तो जब माइनस सेवनटीन को इधर डिवाइड कर देंगे तो क्या हो जाएगा, वन बाय सेवनटीन माइनस ये जो साइड है उस साइड ले गए, तो माइनस सेवनटीन को जब इधर डिवाइड करेंगे तो वन बाय सेवनटीन और ए माइनस सिक्स आई जैसे लिख दिए। अब आइए स्टूडेंट ए इनवर्स बराबर ये आ गया आपका। अब ए मैट्रिक्स आपका जो दिया हुआ है उसको लिख दीजिए सिक्स, और आई का मतलब होता है आइडेंटिटी मैट्रिक्स, कितना ऑर्डर का है, टू बाई टू ऑर्डर, क्योंकि गिवन मैट्रिक्स कितना ऑर्डर का है, टू बाई टू ऑर्डर, तो टू बाई टू ऑर्डर। अब इसको सॉल्व कर दिए, यहाँ लिख दिए, माइनस सिक्स से मल्टीप्लाई कर दिए, माइनस सिक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे तो यहाँ प्लस हो जाएगा, प्लस हो जाएगा तो माइनस सिक्स को वन से multiply minus six, zero, minus six को जीरो से मल्टीप्लाई जीरो, माइनस सिक्स को वन से मल्टीप्लाई माइनस सिक्स। ये नेगेटिव को हम पॉजिटिव में चेंज कर दिए, तो नेगेटिव को पॉजिटिव में चेंज करने का मतलब क्या है, माइनस जो सिक्स है वो सब एलिमेंट से क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा। पता है एक मैट्रिक्स से कोई स्केलर बाहर में हो तो वो सारे एलिमेंट से क्या हो जाता है, मल्टीप्लाई हो जाता है, ये तो पता ही है आप लोग को। अब दोनों मैट्रिक्स के बीच में प्लस हो गया, अब प्लस हो गया तो एलिमेंट को जोड़ देना है, तो टू माइनस सिक्स को जोड़ेंगे तो माइनस फोर, माइनस थ्री को जीरो जोड़ेंगे माइनस थ्री, थ्री को जीरो के साथ जोड़ेंगे थ्री, फोर को माइनस सिक्स को जोड़ेंगे तो माइनस टू।
तो ये आपका निकल गया, क्या निकल गया स्टूडेंट, ए इनवर्स आपका निकल गया। तो ये था आपका सेकेंड पार्ट, ठीक है स्टूडेंट। तो इक्वेशन दिया हुआ रहेगा तो पहले उस इक्वेशन को सेटिस्फाई करना है, उसके बाद उससे ए इनवर्स फाइंड करना है। तो कैसे फाइंड करना है, तो जो इक्वेशन है उसमें थ्रू आउट ए इनवर्स से मल्टीप्लाई करना है और उसको फिर सॉल्व करके ए इनवर्स फाइंड आउट कर लेना है। तो इससे रिलेटेड सवाल सॉल्व कीजिएगा स्टूडेंट। अगर आपको नहीं समझ में आया, दिक्कत हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा, तो मैं नेक्स्ट वीडियो में फिर आपको इससे रिलेटेड फिर जो क्वेश्चन है मैं रिपीट कर दूंगा, फिर एक्सप्लेनेशन करके आपको बता दूंगा, ठीक है स्टूडेंट। तो आप लोग को हम जितना आज टाइप्स बताएं वो टाइप्स को आप लोग ट्राई कीजिएगा, घर पे बनाने का, सॉल्व करने का ट्राई कीजिएगा, ठीक है। और कोई प्रॉब्लम हो तो बताइएगा स्टूडेंट, ठीक है। तो मैं नेक्स्ट वीडियो में adjoint से रिलेटेड एक दो सवाल और है जो आपको हम नेक्स्ट वीडियो में चीज़ों को बता देंगे, ठीक है स्टूडेंट। तो तब तक के लिए इतना रखिए आप लोग, मैं नेक्स्ट वीडियो में जो रिजल्ट और भी कुछ है एक दो सवाल मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा। तब तक इतना टाइप को कवर कीजिए आप लोग।